दोस्तों, आज शुरू करते हैं exercise 7.2 से question number six. If one two four y x six and three five are the vertices of a parallelogram taken in order, find x and y. ये जो चार आपको पॉइंट्स दिए हुए हैं ये किसी पैरेललोग्राम के वर्टिसेस हैं और ये ऑर्डर में लिए गए हैं, तो आपको x और y की वैल्यू निकालनी है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, क्योंकि एक पैरेललोग्राम के वर्टिसेस हैं तो सबसे पहले तो आप एक पैरेललोग्राम बना लीजिए और उसमें कोई नाम रख लीजिए ए, बी, सी और डी। और ये जो पॉइंट्स दिए हुए हैं इनको बिल्कुल ऑर्डर में लिख लीजिए। तो ए को लिख लेता हूं मैं वन टू, और दूसरा वाला मेरा बी हो गया फोर वाई, और सी हो गया एक्स सिक्स, और डी हो गया थ्री फाइव। ये ऑर्डर में है तो आप इसमें गलती मत करना, बिल्कुल ऑर्डर में ही लिखना। ए बी सी डी बिल्कुल ऑर्डर में लिखे हैं मैंने, जैसे बुक में दिए हुए हैं। आपको निकालनी है एक्स और वाई की वैल्यू। अब देखिए, पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी ये होती है कि पैरेललोग्राम के जो डायगोनल्स होते हैं ना, वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। इसका अगर मैं डायगोनल बनाता हूं बी डी और ए सी, तो जहां ये इंटरसेक्ट करेंगे ना, ये आपस में आधे आधे हो जाएंगे। इसको मैं अगर यहाँ ज़ीरो मान लेता हूँ, ओ मान लेता हूँ इसका नाम ये, तो बी ओ और ओ डी आपस में बराबर होंगे, ए ओ और ओ सी आपस में बराबर होंगे। इस प्रॉपर्टी का यूज करके और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री से मिड पॉइंट जो फॉर्मूला है उसको यूज करके हम अपने एक्स और वाई को निकाल सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम ये लिखेंगे इसमें, बिकॉज ये चीज लिखना जरूरी है, diagonals of parallelogram bisect each other. Bisect करते हैं तो जो O है ये आपका बाइसेक्ट पॉइंट है। अब O इसका मिड पॉइंट है, O जो है आपका BD का मिड पॉइंट है और AC का मिड पॉइंट है। तो पहले हम AC का मिड पॉइंट निकाल लेते हैं। तो मिड पॉइंट ऑफ AC, देखिए मिड पॉइंट का फॉर्मूला आपको दिया हुआ है। मिड पॉइंट का फॉर्मूला होता है x1 one plus x two upon में टू और y1 plus y two upon में टू। अब अगर A और C का हम मिड पॉइंट निकाल रहे हैं तो जो A के कोऑर्डिनेट है वो तो मेरे वन हो जाएंगे और जो C के कोऑर्डिनेट है वो मेरे टू हो जाएंगे। यानी कि ये हो गया x1 और ये y1 और ये हो गया x2 और ये हो गया y2। अब यहां से देख देख के हम इसके अंदर वैल्यू पुट करेंगे तो AC का मिड पॉइंट आ जाएगा।
तो वैल्यू भरते हैं, एक्स वन है वन और एक्स टू है सिक्स, सॉरी एक्स है तो वन प्लस एक्स अपॉन में टू। फिर वाई के भरते हैं, वाई वन टू है, वाई टू सिक्स है, टू प्लस सिक्स अपॉन में टू। फर्दर सॉल्व किया तो ये वन प्लस एक्स अपॉन में टू आया और ये सिक्स और टू एट हो गया, एट अपॉन टू आया। फिर सॉल्व करते हैं तो वन प्लस एक्स अपॉन में टू आया और यहाँ पे ये फोर आ गया। तो ये mid point of A C है, यानी जो ओ है आपका इसके ये कोऑर्डिनेट्स हैं। अब इसी तरह से हम बी डी का मिड पॉइंट निकालेंगे। अब निकालते हैं mid point of B D. Formula आपको दोबारा लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपने एक बार लिखा हुआ है। अच्छा, अब बी डी को लिया है तो जो बी है वो तो हो जाएंगे मेरे वन, यानी ये एक्स वन हो गया और ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई वन। और जो डी है, डी के ये जो है ये एक्स टू हो गया और ये हो गया वाई टू। अब यहां से देख के इसके अंदर वैल्यू पुट करेंगे अपने ये जो फॉर्मूला है इसके अंदर। तो एक्स वन एक्स टू को मुझे पहले लेना है, तो एक्स वन है फोर और एक्स टू है थ्री, यानी फोर प्लस थ्री अपॉन में टू। अब वाई के लेने हैं, वाई वन है वाई और वाई टू है फाइव, तो वाई प्लस फाइव अपॉन में टू। इन्हें सॉल्व करते हैं। ये आ गया four plus three seven upon two और ये आ गया वाई प्लस फाइव अपॉन में टू। तो ये मेरे बी डी के मिड पॉइंट हो गए। अब ए सी का मिड पॉइंट और बी डी का मिड पॉइंट ये दोनों सेम है, इसे मैं नंबर वन रख लेता हूँ, इसे मैं नंबर टू रख लेता हूँ। तो इसे ऐसे लिखेंगे because one is equal to two, क्योंकि दोनों का जो पॉइंट है वो ओ ही तो है, मिड पॉइंट दोनों का सेम ही तो है, तो ये चीज़ इसके बराबर है। तो जब इसके बराबर है तो ये x और ये वाला x आपस में बराबर होंगे। मैं मार्क करता हूँ, ये जो चीज़ है आपकी इसके बराबर होगी और ये जो y है इसके y के बराबर होगा। अब क्वेश्चन में आप एक पैटर्न देख रहे होंगे कि पहले वाले में तो आपको x अननोन है, यहां आपको x पता है, दूसरे में आपको इस वाले में y अननोन है, यहां y पता है, तो इसको इसके बराबर रख लेंगे, इक्वेशन बना लेंगे तो x आ जाएगा। इन दोनों को आपस में बराबर रख लेंगे, इक्वेशन बना देंगे तो यहां से y आ जाएगा, हमारा आंसर सॉल्व हो जाएगा। बस यही करना है अब इससे आगे। तो वन प्लस एक्स को मैं one plus x by two को सेवन बाई टू के बराबर रख लेता हूं, तो वन प्लस एक्स अपॉन में two is equal to seven upon two.
यहाँ से सॉल्व करते हैं तो x की वैल्यू निकलेगी आपकी। टू को इससे करेंगे ऊपर वाले से तो टू वन ज़ा टू प्लस और टू एक्स ज़ार two x is equal to two seven ज़ार फोर्टीन। तो टू एक्स की वैल्यू आ गई आपकी, ये फोर्टीन यहाँ पे है, ये टू इधर से चला जाएगा, यहाँ जाके माइनस हो जाएगा। तो टू एक्स की वैल्यू आ गई ट्वेल्व, तो x की वैल्यू आ गई ट्वेल्व बाई टू, डिवाइड करके आंसर आया सिक्स। तो x पता चल गया आपको सिक्स है। अब इन दो से तो x पता चला, और जो ये वाले हैं y वाले, इनसे y पता चल जाएगा। तो ये जो फोर है आपका वो इसके बराबर है y plus five by two के। अब इसे रख लेते हैं, four is equal to y plus five by two. यहाँ कुछ नहीं है ना इसके नीचे तो वन मानते हैं, तो इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, y plus five को वन से करेंगे तो y plus five ही आएगा, इज इक्वल टू यहाँ फोर को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये एट आ गया। अब y की वैल्यू यहाँ से साफ साफ दिख रही है आपको, ये एट है, ये प्लस का फाइव इधर जाके माइनस हो जाएगा और y की वैल्यू आ गई आपकी थ्री। तो सिंपल सा क्वेश्चन था, ये आपके आंसर्स हैं। फाइनल आप इसे ऐसे भी लिख दें, answer therefore x is equal to six and y is equal to three. बस, तो इसके अंदर आपका मिड पॉइंट लगा। ये क्वेश्चन सिक्स था। इसके बाद करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। सेवंथ क्वेश्चन के अंदर भी आपका मिड पॉइंट फॉर्मूला लगेगा। क्वेश्चन पढ़ते हैं पहले बुक से। Find the coordinates of a point A. A के कोऑर्डिनेट्स बताइए, where A B is a diameter of a circle. Circle मैंने बना रखा है, ये डायमीटर मैंने बना रखा है और डायमीटर आपका है A B. Whose centre is two minus three, और जो सेंटर है ना इसके कोऑर्डिनेट्स आपको टू माइनस थ्री दिए हुए हैं। And B is one comma four, और बी जो है वो वन और फोर है। और आपको निकालना है कोऑर्डिनेट्स ऑफ पॉइंट ए, यानी जो ए है ना इसके आपको एक्स और वाई निकालने हैं। तो ए के कोऑर्डिनेट्स को आप एक्स वाई मान लीजिए। तो क्वेश्चन तो आपको समझ में आ गया। अब इसके अंदर मिड पॉइंट लगेगा, क्योंकि आप जानते हैं कि जो डायगोनल सॉरी जो डायमीटर होता है सर्कल का और उसका जो सेंटर होता है वो उस डायमीटर को दो इक्वल पार्ट में बांट देता है। यानी जो सेंटर होता है वो आपके डायमीटर का मिड पॉइंट होता है। तो mid point of A B, A B का जो मिड पॉइंट है वो आपको टू माइनस थ्री गिवन है। तो यहां से शुरू करेंगे सवाल को।
Mid point of A B is equal to two minus three, ये आपको क्वेश्चन में गिवन है। अच्छा, ए और बी भी आपको दे रखे हैं, ए नहीं दे रखा, बी दे रखा है। हम ए और बी का मिड पॉइंट निकालेंगे अब अपने मिड पॉइंट फॉर्मूला से। अब निकालते हैं mid point of A B. तो मिड पॉइंट का फॉर्मूला लिख लेते हैं एक बार फिर से, X one plus X two upon में two, Y one plus Y two upon में टू। एक क्वेश्चन में जो भी फॉर्मूला आपका यूज हो रहा है उसे एक बार आप जरूर लिखें। अब यहां से अपने जो एक्स और वाई हैं वो निकालेंगे। देखिए, क्योंकि हम ए और बी को ले रहे हैं तो जो ए है वो हो गए मेरे वन, यानी ये हो गया एक्स वन और ये हो गया वाई वन, और जो बी है ये मेरे टू हैं, तो ये हो गया एक्स टू और ये हो गया वाई टू। अब इन दोनों में से हम यहां से वैल्यू उठा के इस फॉर्मूले में पुट करेंगे। एक्स वन यानी कि एक्स और एक्स टू यानी कि वन, तो एक्स प्लस वन अपॉन में two, Y one plus Y two यानी वाई प्लस फोर अपॉन में टू। बस इसके आगे हम इसको सॉल्व नहीं कर सकते। अब क्या करेंगे, ऊपर देखिए आप mid point of A P आपको टू और माइनस थ्री दे रखे हैं, और आपने जो ये इंफॉर्मेशन है इससे mid point of A B निकाले ये दोनों चीजें, लेकिन ये दोनों तो सेम है। अगर मैं इसको नंबर वन रख लूं और ये मेरा नंबर टू है, तो वन और टू तो आपस में बराबर है। तो अब यहां लिखेंगे because one is equal to two, तो इसका जो एक्स है यानी कि पहला नंबर इसके एक्स के बराबर होगा जो पहला होता है। ब्रैकेट में आप जानते हैं ना कोऑर्डिनेट्स के अंदर पहली चीज एक्स होती है दूसरी वाई होती है, तो इसका ये वाला एक्स और इसका ये एक्स ये आपस में बराबर होंगे, तो हम इनको इक्वेट करेंगे। तो two is equal to x plus one upon में टू, इसे इक्वेट करेंगे तो यहां से मुझे एक्स की वैल्यू पता चल जाएगी। तो एक्स प्लस वन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स प्लस वन ही आएगा, और यहाँ two two, two two jar four, तो x plus one is equal to four, तो एक्स की वैल्यू होगी आपकी four minus one, therefore x is equal to three. तो एक्स आपको पता चल गया। अच्छा, वाई पता चलेगा यहां से, इसका वाई और ये वाई ये दोनों आपस में बराबर हैं, तो minus three is equal to y plus four upon में टू। इसके नीचे कुछ नहीं है तो वन मान लेते हैं, तो y प्लस फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो y प्लस फोर ही आएगा इज इक्वल टू, और माइनस थ्री और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री टू ज़ार सिक्स और ये माइनस है तो माइनस का सिक्स, तो y की वैल्यू हो जाती है ये माइनस सिक्स और प्लस का फोर इधर जाके माइनस हो जाएगा, तो therefore y is equal to minus ten.
तो x मुझे तीन पता चल गया, y मुझे माइनस टेन पता चल गया, और मुझे अपने x और y ही निकालने थे। और x और y क्या है मेरे? कोऑर्डिनेट्स ऑफ a। तो मेरा आंसर आ गया। Therefore coordinates of A are, x की जगह लिखेंगे थ्री और y की जगह लिखेंगे माइनस टेन। क्वेश्चन खत्म, ये आपका आंसर था। तो इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आपको ये दोनों क्वेश्चंस बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करना, क्लासमेट्स में, फ्रेंड्स में शेयर करना, और टेंथ क्लास का कंप्लीट मैथ्स पढ़ने के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब करना। Thank you.